मिन्नी स्टोरी पार्ट वन मुर्गा की आकल ठिकाने एक समय की बात है एक गाव में डेर सारे मुर्गे रहते थे गाव के बच्चे ने किसी एक मुर्गे को तंग कर दिया था मुर्गा परशान हो गया उसने सोचा आगले दिन सुबह मैं आवाज नहीं करूँगा सब सोते रहेंगे तब मेरी अविमियत सबको समझ में आएगी और मुझे तंग नहीं करेंगे मुर्गा आगली सुबह कुछ ने बोला सभी लोग समय पर उड़कर अपनी अपनी काम में लग गये इस पर मुर्गे को समझ में आ गया कि किसी की बिना कोई काम ने रुकता, सबका काम चलता रहता है नेदिक शिक्षा, गमर नहीं करना चाहिए आपकी अवमियत लोगों को बिना बताए पता चलता है